मेरे प्यारे मसी भैविनों सबों को जय मसी की मेरे दोस्तों आज के इस समय में बहुत सारे मसी भैविनों के मनों में जो नए नए हुई मसी में उन लोगों को ये लगता होगा कि हमको दिपावली मनाना चाहिए या नहीं उनको ये मालूम है कि वो हमेशा से दिपावली मनाते आई हुए है और उनको लगता है कि हमें इश्वर जब वो प्रुवेश्य को मान चुके हैं मसी में आ चुके हैं तो उनको ये लगता है कि हम दिपावली मना है या ना मना है उनके मनों में ये सवाल रहता है तो मेरे प्य आप इस संसार के अनुग कोल ना बने बलके सब कुछ ने द्रिष्टी से देखे और अपना सवभाव बदल ले मेरे प्यारे मसीव है वनो प्रुकवचन कहता है कि आप इस संसार के अनुग कोल ना बने आप जो पहले से करते आए हुए हैं उन सारे चीजों को बदल ले कुछ नई द्रिष्टे से देखे आप जब प्रमेश्व में विश्वास करते हैं प्रमेश्व मसी में विश्वास करते हैं तो आप एक नई जीवन पाते हैं तो आप इस जीवन को प्रमेश्व को समर्पित कर दे प्रमेश्व के वर्चनों पर चले प्रव की आज्याओं को माने बहुत सारे मसी भैवन लोग बोलते हैं कि यदि आज हम अपने घरों में दीपक जलाएंगे खुश्या मनाएंगे तो साल भर तक हमारे घरों में उज्याला रहेगा हम खुशी से आनन्दित से रहेंगे लेकिन ऐसा नहीं होता है प्रव बोलता है संत्योहन अध्या आठ पद संख्या बारे में बोलता है प्रव संसार की जोती मैं हूँ जो मेरा अनुसरन करता है वा अंधकार में भटकता नहीं रहेगा उसे जीवन की जोती प्राप्त होगी मिरे प्यारे मसी भ्यवनु प्रव क्या बोला था कि सब कुछ नए द्रिष्टी से देखो और प्रव का अनुसरन करो यदि आप प्रव का अनुसरन करेंगे प्रव की महमा करेंगे तो आपके जीवन में कभी कोई अंध्यारा नहीं रहेगा प्रभू आपके जीवन को प्रकास मान करेगा आपके जीवन से हर एक अंधकार को खतम करेगा इसलिए आप प्रभू का अनुसरन करें प्रभू ही हमारे जीवन की जोती है इस संसार की जोती प्रभू ही है इसलिए आप प्रभू का अनुसरन करेंगे तो आपके जिवन में सदा के लिए अंधकार नहीं आएगा अंधकार नहीं रहेगा आपके जिवन में हमेशा के लिए प्रकास मान होगा तो मेरे प्यारे मसीव है विनों आप लोग प्रुव का अनुसरन करें और बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हम साल भर तक आनंदित रहेंगे लेकिन प्रुव क्या कहता है प्रुव बोलता है फिलिपियो अध्या 4 पद संख्या 4 में जब हम परते हैं तो वहां बोलता है प्रुव तुम मुझ में हमेशा आनंदित रहो प्रुव में आनंदित रहो हर संसार की चीजों की पीछे नहीं भागता है वो प्रव में आननीत रहता है तो मेरे प्यारे मसीव हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को यह बाते समझ में आये होंगे और आप लोग जैसा संसार करते हो वह इसा नहीं करेंगे तो मेरे प्यारे मसीव हम जदी आप लोगों को या वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को भी सबस्क्राइब करिए सबो को जैमा सिक